Welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। उम्मीद करते हैं आप बहुत बढ़िया होंगे। ज़रूरी फैक्ट्स के साथ आते हैं बहुत से Myths और हम उनको मान लेते हैं सच, and thanks to social media वो स्प्रेड भी बहुत फास्टली होता है। आपको सच पता होना बहुत ज़रूरी है। आप कोई भी वीडियो देखते हो यूट्यूब पे या कोई भी प्लेटफॉर्म पर, आप उसको सच मान लेते हो और लोग व्यूज़ के लिए उसको प्रमोट भी करते हैं। हम आपको आज कुछ कॉमन Myths बताने वाले हैं अबाउट Hair Growth, जो शायद आप सालों से मानते आ रहे थे सच है, बट क्या पता आपको ऐसा महसूस हो कि मैं तो गलत चीज़ को ही सच मान रहा था आज तक। हम आपको बताएंगे कि ज़रूरी नहीं है हर चीज़ जो आप जानते हो वो सच ही हो। हो सकता है ये वीडियो देखने के बाद आप थोड़ा डिसहार्टेंड भी फील करो, थोड़ा कंफ्यूज भी फील करो कि क्या ये वीडियो भी एक्यूरेट है या नहीं है। Don't worry, ये बहुत सर्वे के बाद बनाई गई वीडियो है और जो जो फैक्ट्स इसके अंदर बताए जाएंगे वो 100% ट्रू होंगे और आप जो अब तक बिलीव कर रहे थे, जो नॉर्मल वीडियोस देख के, वो 100% फॉल्स हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और आपको बताते हैं 8 myths about hair growth that you should stop believing. Myth number 1, trimming your hair can increase its length. मैं 100% श्योर हूं बहुत से लोग इस बात को सच मानते हैं और आपने बहुतों के मुंह से सुना भी होगा कि अपने बाल ट्रिम करा लो और उससे लेंथ बढ़ जाएगी, जबकि 100% फॉल्स है। एक बार लॉजिकली सोचकर देखो, बाल कटवाने का बाल बढ़ने से क्या लेना देना है। आप जब बाल कटवाते हो तो लेंथ को कटवाते हो, जबकि जो बाल ग्रो होते हैं वो रूट से ग्रो होते हैं। जबकि सच्चाई ये होती है trimming your hair is very beneficial, वो बहुत फायदा देता है आपके बालों को। जितना भी स्प्लिट एंड्स होता है या डैमेज होता है वो ट्रिम आउट हो जाता है, जिससे आपके बाल लंबे अपेयर होते हैं, थिकर अपेयर होते हैं और वॉल्यूम भी ज्यादा अपेयर होती है। तो आपको रेगुलरली ट्रिमिंग तो करवानी चाहिए, बट ये झूठ को सच नहीं मानना चाहिए। मिथ नंबर 2, शैम्पू बदलने से हेयर लॉस होता है। ये तो हमारे को दिन में 3 बार सुनने को मिल ही जाता है शॉप पे जब हम बैठते हैं, जबकि 100% फॉल्स है। एक शैम्पू कभी आपका हेयर लॉस बढ़ा नहीं सकता। एक शैम्पू का काम होता है आपके बालों को क्लेंस करना, जितना भी डर्ट है उसको प्रॉपरली रिमूव करना। सच्चाई ये है कि जब आप एक शैम्पू बदलते हो, हो सकता है वो ज्यादा ऑयली हो या ज्यादा ड्राई हो, आपके बालों में ज्यादा ऑयल को छोड़ दे या फिर आपके बालों को ड्राई कर दे, ये तो 100% पॉसिबल है। बट ये मानना कि एक शैम्पू से आपका हेयर लॉस हो जाएगा, ये बिल्कुल ही फॉल्स है। तो बिल्कुल भी टेंशन ना लो और एक्सपेरिमेंट करो शैम्पू के साथ और बढ़िया वाला शैम्पू लेकर आओ हर बार। Myth number 3, hair loss does not affect young folks. बहुत से लोगों को अनफॉर्चुनेटली बचपन में ही हेयर लॉस स्टार्ट हो जाता है, हेयर थिनिंग स्टार्ट हो जाती है। अब उसके बहुत से रीजन हो सकते हैं, हार्मोनल इंबैलेंस हो सकता है या कोई भी डाइट की दिक्कत है या कोई भी रीजन हो सकता है। और जब वो अपने जाके पेरेंट्स को बताते हैं, उनको सिर्फ यही सुनने को मिलता है, बेटा इतनी कम एज में हेयर लॉस नहीं होता, जबकि बहुत ही बड़ा मिथ है। Hair loss can start as early as 12। अब ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट है अगर आप भी उनमें से एक है कि आपको हेयर लॉस हो रहा है, बट ये मिथ को आप आज के आज मानना छोड़ दो कि सिर्फ ओल्ड लोगों को हेयर लॉस होता है। हेयर लॉस यंग एज में भी हो सकता है, ओल्ड एज में भी हो सकता है। Myth number 4, daily stress affects your hair growth. ये एक बहुत बड़ा मिथ है। अनलेस आप बहुत ट्रोमैटिक स्ट्रेस से गुजर रहे हैं या बहुत ज्यादा सिवियर स्ट्रेस से आपको, तभी आपको हेयर लॉस हो सकता है। जो डेली वाला हमारा स्ट्रेस होता है वो हमारे Hair Growth या हेयर फॉल को अफेक्ट नहीं कर सकता। अगर आपको ऐसा महसूस होता है कि मेरे को एकदम से स्ट्रेस आने की वजह से हेयर थिनिंग या हेयर फॉल की प्रॉब्लम हुई है, तो यकीन मानो वो बहुत ही टेम्परेरी फेज है।
जैसे आपका वो स्ट्रेस दूर होगा वापस आपका Hair Growth नॉर्मल हो जाएगा। तो ये मिथ को आज के आज मानना छोड़ दो। जो नॉर्मल वाला स्ट्रेस होता है उससे कोई इफेक्ट नहीं होता हमारा Hair Growth भी और हेयर फॉल भी। Myth number five, washing your hairs with cold water can prevent hair loss. ये एक बहुत बड़ा झूठ है जो आप आज तक सच मानते आ रहे थे। कोल्ड वाटर से नहाने के बहुत से फायदे होते हैं, हेड वॉश करने के बहुत से फायदे होते हैं, बट उससे Hair Growth या हेयर फॉल का कोई लेना देना नहीं है। जब आप ठंडे पानी से हेड वॉश करते हो तो आपका ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है, फ्रीजीनेस कम हो जाता है, इसके साथ साथ डैंड्रफ की दिक्कत नहीं आती आपको, बट उससे हेयर लॉस कंट्रोल हो जाएगा ये बात बिल्कुल भी सच नहीं है। तो अगर आप भी आज तक मानते आ रहे थे कि मैं गर्म पानी से नहीं नहाता, ठंडे से नहाता हूँ, फिर भी हेयर लॉस क्यों हो रहा है, तो ये बिल्कुल ही झूठ है। अगर आप अपने बालों को हेल्दी रखना चाहते हो तो ठंडे पानी से नहाना बहुत ज्यादा जरूरी है, बट ये मानना कि उससे हेयर लॉस कंट्रोल हो जाएगा ये बहुत बड़ा झूठ है। Myth number six, using hair products can lead to hair fall. ये भी बहुत लोग सच मानते हैं। लोगों को लगता है कि अगर मैं कंडीशनर यूज करूंगा, हेयर वैक्स यूज करूंगा, हेयर जेल यूज करूंगा या हेयर स्प्रे यूज करूंगा तो उससे हेयर लॉस स्टार्ट हो जाएगा। ये बहुत ही बड़ा झूठ है। जबकि आप कंडीशनर जब यूज करते हो तो आपके बाल और मैनेजेबल होते हैं, बल्कि टूटते कम है। और अगर बात आई हेयर वैक्स या हेयर स्प्रे की, आपको ओवर क्वांटिटी में नहीं करना, एक्सेसिव यूजेज नहीं करना। अगर आप हर रोज यूज कर रहे हो, दिन में दो बार यूज कर रहे हो और उसको वॉश नहीं कर रहे, सबसे जरूरी बात, तो ही आपको उससे हेयर लॉस हो सकता है। अगर आप उसको रेगुलरली वॉश कर लेते हो नेक्स्ट मॉर्निंग तो उससे आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। ओवरडू करने से तो हर चीज नुकसान देती ही है, बट अगर आप एक लिमिटेड क्वांटिटी में यूज करो, सिर्फ पार्टी वेयर में यूज करो, तो उससे कोई नुकसान नहीं होने वाला आपके बालों को। जो मेन चीज आपके बालों को नुकसान देती है वो होती है हेयर स्ट्रेटनिंग। जो आप जाके रिबॉन्डिंग और स्मूथनिंग कराते हो वो सिर्फ और सिर्फ केमिकल है जो आप अपने बालों पे लगाते हैं और उससे हंड्रेड परसेंट हेयर थिनिंग और हेयर लॉस की प्रॉब्लम आती ही है। तो आप चाहो तो हेयर स्प्रे को यूज कर सकते हो, बट अगर आप अवॉइड कर सकते हो लॉन्ग रन में रिबॉन्डिंग और स्मूथनिंग तो आप उसको अवॉइड करो और एक हेल्दी हेयर्स अचीव कर सकते हो। तो ये मिथ आज के आज मानना छोड़ दो कि अगर मैं हेयर प्रोडक्ट्स लगाऊंगा तो उससे मुझे हेयर लॉस हो जाएगा। Myth number seven, plucking out white hair can increase white hair. ये भी एक बहुत बड़ा झूठ है जो आप बहुत लंबे समय तक सच मान रहे थे। ये तो इनफैक्ट मैंने भी बहुत लोगों से सुना है कि अगर आप व्हाइट बाल को तोड़ देते हो ना तो उससे व्हाइट बाल की ग्रोथ बढ़ जाती है, कोई ऑयल फैल जाएगा आपके बालों में और आपके बाल बढ़ जाएंगे, जबकि बहुत ही बड़ा झूठ है। जो हमारे बालों को कलर देता है वो होता है मेलेनिन पिगमेंट, जो कि हमारे हेयर फॉलिकल्स प्रोड्यूस करते हैं। जब वो डार्क पिगमेंट प्रोडक्शन बंद हो जाती है तो आपके बाल ग्रेइश की तरफ जाते हैं, फिर हो जाते हैं व्हाइट। तो ये झूठ को मानना बिल्कुल ही बंद कर दो। वैसे तो आपको बाल प्लक आउट नहीं करने चाहिए, बट ये मानना कि मेरे व्हाइट हेयर्स इंक्रीज हो जाएंगे, ये बहुत ही बड़ा झूठ है। Myth number eight, wearing a hat can cause hair fall. ये भी एक बहुत बड़ा झूठ है जो शायद आप लंबे समय तक सच मान रहे थे। हमारे जो बाल है उनको बाहर से ब्रीथ करने की कोई जरूरत नहीं पड़ती, बिकॉज उनको हमारे ब्लड से ही ऑक्सीजन मिलता है। तो आप अगर एक हैट पहनना पसंद करते हैं और इस डर से नहीं पहनते कि मुझे हेयर फॉल हो जाएगा या हेयर लॉस हो जाएगा, तो आज के आज इस झूठ को मानना बंद कर दो। आप हैट पहन सकते हो, रेगुलरली भी पहन सकते हो, उससे कोई नुकसान नहीं होने वाला।
आपने बस एक चीज का ध्यान रखना है, ओवर टाइट नहीं होनी चाहिए, ओवर फ्रिक्शन नहीं होनी चाहिए, सिर्फ उसी से आपको हेयर फॉल होगा। रेगुलर वाली कैप से आपके बालों को कोई नुकसान नहीं होने वाला। तो ये थे कुछ ऐसे myths about hair growth and hair fall जो शायद आप लंबे समय तक मान रहे थे कि सच है, बट होपफुली हमारी इस वीडियो के बाद आपको बिल्कुल क्लियर होगा होगा क्या सच है और क्या नहीं। आप कौन सी वाली बात लंबे समय से सच मान रहे थे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हमें आपका फीडबैक जान के बहुत खुशी होगी। आप चाहें तो ये वीडियो अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं और शायद उनके लिए भी बहुत ज्यादा हेल्पफुल हो। तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva, good bye.